हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, कैसे हो सभी दोस्तों को हार्दिक स्वागत है Avinash Exam Guru चैनल पे। आज 15 जनवरी 2022 के Current Affairs की आज सेशन स्टार्ट करेंगे और आज बहुत ही बेहतरीन और very very important question answer आप लोगों के लिए लेके आया हूं। तो दोस्तों आप लोगों को कहीं नहीं जाना, बिल्कुल अंत तक इस वीडियो को देखना है। इस वीडियो से आपके Exam में कम से कम नहीं तो पाँच छः नंबर तो कहीं नहीं जाएंगे दोस्तों। अगर इस वीडियो को देख के आप अगर Exam देने जाते हैं तो पाँच छः नंबर बिल्कुल बिल्कुल ही आएंगे। तो दोस्तों आज 15 जनवरी 2022 है और 15 जनवरी को हर साल थल सेना दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आर्मी डे, तो इसी के साथ एक मोटिवेशनल थॉट्स हो जाए और फिर अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मोटिवेशनल जो थॉट्स है वो ये है, लो फिर से आज वो नज़ारा याद कर लें, शहीदों के दिल में थी वो ज्वाला याद कर लें, जिसमें बहकर आज़ादी पहुंची थी किनारे पे, देशभक्तों के खून की वो धारा याद कर लें। दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं 15 जनवरी 2022 के Current Affairs की। नंबर एक, उस कछुए का नाम बताओ जिसने वर्ष 2022 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिया है। तो दोस्तों ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये है जोनाथन। जोनाथन एक कछुए का नाम है जो कि इसकी उम्र लगभग 190 साल की हो चुकी है प्रेजेंट टाइम में। तो दोस्तों जोनाथन का जन्म 1832 में हुआ था जो 2022 में 190 साल का हो रहा है। जोनाथन को साल 1882 में सेशल्स से South Atlantic island Saint Helena में लाया गया। उसके साथ तीन अन्य कछुए भी थे। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक जोनाथन उस वक्त पूरी तरह से वयस्क था और कछुए के लिए पूरी तरह से वयस्क होने का मतलब है कि उसकी उम्र 50 साल होगी। 1930 में सेंट हेलेना के गवर्नर स्पेंसर डेविस ने जोनाथन को उसका नाम दिया था। जोनाथन के पैदा होने के बाद से दुनिया में कंप्यूटर आया, कॉमर्शियल फ्लाइट्स आई, पहला इकाई स्क्रेपर आया, आईफल टावर बना, दुनिया की पहली इंसानी फोटोग्राफी ली गई 1838 में और ऐसी ही कई खोज। तो दोस्तों देखा आपने एक क्वेश्चन से हमारे कितने क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं। पहला क्वेश्चन ये तैयार हो रहा कि world Guinness world of book में किसका नाम दर्ज हुआ है 2022 में, तो वो कछुए का जोनाथन, जिसकी 190 साल उम्र है। दूसरा क्वेश्चन ये कि कॉमर्शियल फ्लाइट्स कब आई। तीसरा क्वेश्चन, पहला स्काई स्क्रेपर कब बना? तो इसका आंसर है अठारह सौ पचासी। आईफल टावर, आईफल टावर कब बना? अठारह सौ सत्तासी। दुनिया की पहली इंसानी फोटोग्राफी ली गई अठारह सौ अड़तीस। और ऐसी कई और खोज हुई थी। क्वेश्चन नंबर दो, बारह जनवरी 2022 को वर्चुअल मोड में शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार ने किस पुरस्कार का शुभारंभ किया? तो दोस्तों प्रेजेंट टाइम में जो शिक्षा राज्य मंत्री हैं वो हैं सुभाष सरकार। कौन है दोस्तों? सुभाष सरकार जी हैं। इन्होंने स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार, स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार का आयोजन किया है, जो कि इन पुरस्कारों का शुभारंभ करते हुए उन्होंने स्कूलों में पानी और स्वच्छता के महत्व पर प्रकाश डाला, क्योंकि यह सीखने के परिणामों, छात्रों के स्वास्थ्य, उपस्थिति और छोड़ने की दर को तय करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। छात्रों के स्वास्थ्य, उपस्थिति और छोड़ने की दर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। समग्र शिक्षा योजना के तहत इस वर्ष पुरस्कार राशि को बढ़ाकर पचास हजार से साठ हजार रुपये प्रति स्कूल किया गया है। इसके अलावा छः उप श्रेणीवार पुरस्कार पहली बार पेश किए गए हैं। स्कूलों को उप श्रेणी के अनुसार बीस हजार रुपये प्रति स्कूल दिए जाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों ने दो ही क्वेश्चन में इतना तो पता लगा लिया होगा कि आज जो क्वेश्चन है कितने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो नोट नोटबुक और पेन लेके बैठ जाइए दोस्तों, क्योंकि आज की जो क्वेश्चन सीरीज़ है बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। तो कृपया पूरा वीडियो देखें और अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाएंगे इसी वीडियो के साथ। तो क्वेश्चन नंबर तीन जो हमारा है, प्रतिवर्ष चौदह जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आज के दिन ही सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस यानी कि चौदह जनवरी को सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को दो हज़ार सत्रह से मनाया जा रहा है, यानी कि सबसे पहले दो हज़ार सत्रह में ये मनाया गया था। कौन सा? सशस्त्र बल। पहले इस दिवस को युद्ध विराम दिवस कहा जाता था। प्रतिवर्ष चौदह जनवरी को सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाने का कारण यह है कि इसी दिवस भारतीय सशस्त्र बल के पहले commander in chief field marshal M Cariappa K M Cariappa सेवानिवृत्त हुए थे। दोस्तों अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि भारतीय सशस्त्र बल के पहले कमांडर इन चीफ कौन थे, तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मार्शल के एम करियप्पा। कौन थे दोस्तों? के एम करियप्पा। और इसके साथ ही आपको स्पेशल फैक्ट भी बता देते हैं कि नौसेना प्रमुख जो वर्तमान में नौसेना प्रमुख है वो है एडमिरल आर हरि कुमार। कौन है दोस्तों? एडमिरल आर हरि कुमार। और वायुसेना प्रमुख जो हैं वो है एयर प्रमुख मार्शल वी आर चौधरी. कौन है दोस्तों? We are Chaudhary. पंद्रह जनवरी यानी कि आज के दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है? थल सेना दिवस।
थल सेना दिवस दिवस के अवसर देश की रक्षा में, थल सेना दिवस के अवसर पे देश की रक्षा में कार्यरत तथा शहीद बहादुर जवानों के योगदान के प्रति सम्मान व्यक्त किया जाता है। फील्ड मार्शल केसी करियप्पा ने 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जनरल सर फ्रांसिस बुचर, जो कि भारत के अंतिम ब्रिटिश कमांडर इन चीफ से भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ का कार्यभार ग्रहण किया था, इसलिए 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। वर्तमान में जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे इस पद पर आसीन हैं, जिन्होंने 31 दिसंबर 2019 को यह पद संभाला था। वर्तमान में जो थल सेना अध्यक्ष हैं वो हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। कौन है दोस्तों? General Manoj Mukund Naravane. Question number पाँच, Universal Peace Federation India chapter की ओर से किसे एम्बेसडर फॉर पीस सम्मान से नवाजा गया है? तो Universal Peace Federation India chapter की ओर से किसे एम्बेसडर फॉर पीस सम्मान से नवाजा गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है जामिया मिल्लिया इस्लामिया की कुलपति प्रोफेसर नजमा अख्तर। कहाँ की है दोस्तों ये? जामिया मिलिया इस्लामिया की प्रोफेसर है नजमा अख्तर। जामिया मिलिया इस्लामिया की कुलपति प्रोफेसर नजमा अख्तर को उनके असाधारण शैक्षिक और संस्थागत नेतृत्व के लिए Universal Peace Federation India chapter द्वारा एम्बेसडर फॉर पीस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फेडरेशन द्वारा स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस के वर्चुअल समारोह के दौरान यह सम्मान दिया गया था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, रूसी रक्षा बलों ने हाल ही में एक नए मिसाइल बम वर्षक विमान का अनावरण किया, इसका क्या नाम है? तो दोस्तों इमेज में आप देख रहे हैं ये है, इसका नाम है ट्यूपलोब टू, यानी कि 160 मीटर। क्या है दोस्तों? ट्यूपलोब टू 160 मीटर। इसे सफ़ेद हंस के नाम से भी जाना जाता है। क्या दोस्तों? इसे सफ़ेद हंस के नाम से जाना जाता है। अगर दोस्तों आपसे आपके Exam में अगर ट्यूबलेब टू एक सौ साठ एम का आ जाए क्वेश्चन और उसमें आंसर आपको अगर सफ़ेद हंस का दिख जाए तो आप उसको टिक कर दें। इस बम बम वर्षक विमान को परमाणु हथियारों को ले जाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह सबसे भारी सुपरसोनिक सैन्य विमानों में से एक है। यह चौंतीस टन भार ढो सकता है। यह बम वर्षक विमान 24 क्रूज मिसाइलों को डिलीवर कर सकता है। चौंतीस टन का मतलब दोस्तों हो जाता है 340 किलोग्राम। कितना दोस्तों? 340 किलो।
यह बम वर्षक विमान 24 क्रूज मिसाइलों को डिलीवर कर सकता है या बिना ईंधन भरे 14,000 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। एक सुपरसोनिक बम बम वर्षक विमान है। यह दुनिया में निर्मित सबसे बड़ा और सबसे भारी मैक टू प्लस सैन्य बम वर्षक विमान है। इसे ट्यूब टुपोलेव द्वारा डिजाइन किया गया था और कजान एयरक्राफ्ट प्रोडक्शन एसोसिएशन द्वारा बनाया गया था। तो दोस्तों कभी-कभी हमारे Exam में कंपनी के बारे में पूछ लेते कि यह किस कंपनी ने तैयार किया है या किस कंपनी ने बनाया है। तो इसको बनाने का काम कजान एयरक्राफ्ट प्रोडक्शन एसोसिएशन द्वारा बनाया गया है और इसे डिज़ाइन किया गया है टुपोलेव द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? टुपोलेव द्वारा। क्वेश्चन नंबर सात, किस राष्ट्रीय उद्यान में 10 जनवरी 2022 को भारत की सबसे उम्रदराज स्लोथ बेयर गुलाबों की मृत्यु हो गई है? जिसकी आप इमेज देख रहे हैं ये है Gulabo, India's oldest sloth bear, यानी कि भालू। यह एक भालू थी जो कि इसका निधन हो गया है। भोपाल के वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में इसकी मृत्यु हो गई है। भोपाल के वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और चिड़ियाघर में मृत्यु हो गई। गुलाबों की उम्र 40 वर्ष थी। स्लोथ बेयर की वैश्विक श्रेणी में भारत, भूटान और श्रीलंका के समशीतोष्ण जलवायु क्षेत्र और नेपाल के तराई क्षेत्र शामिल हैं। भारतीय उपमहाद्वीप पर नम और शुष्क उष्णकटिबंधीय जंगलों, झाड़ियों, सवाना और घास के मैदानों से लेकर 1500 मीटर नीचे के आवासों की एक विस्तृत श्रृंखला में पाए जाते हैं। वे श्रीलंका के सूखे जंगलों में 300 मीटर से नीचे भी पाए जाते हैं। हालांकि वे बांग्लादेश में क्षेत्रीय रूप से विलुप्त हैं। स्लोथ बेयर को वैज्ञानिक रूप से मेलसर्स उर्सिनस के रूप में जाना जाता है। किस दोस्तों? स्लोथ बेयर को वैज्ञानिक रूप सॉरी स्लोथ बेयर का वैज्ञानिक नाम जो है वो है मेलसर्स। क्या है दोस्तों? मेलसर्स उर्सिनस। यह एक मायरमेकोफेगस भालू प्रजाति है। क्या है दोस्तों? कौन सी प्रजाति है ये? ये है मायरमेकोफेगस। क्वेश्चन नंबर आठ, हाल ही में किस आयोग ने handmade use and throw paper slippers और खादी बेबी बियर स्लीपर्स भी लॉन्च किए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है खादी और ग्रामोद्योग आयोग। कौन सा दोस्तों? खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि KVIC, शॉर्ट फॉर्म में इसे बोलते हैं KVIC, Khadi and village industrial commission.
या एमएसएमई मंत्रालय के तहत काम करता है। के वी आई सी ने पहली बार बेबी वियर प्रोडक्ट पेश किया है। खादी बेबी वियर को दो साल तक के बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं। यह हाथ से बनी खादी कपास से बनता है। यह कपास सर्वोच्च गुणवत्ता का होता है। यह त्वचा के अनुकूल और सांस लेने योग्य है। मकर संक्रांति पर काशी विश्वनाथ मंदिर के पास कागज़ की चप्पल बनाने की इकाई स्थापित की जाएगी। यह मंदिर में प्रवेश करने वाले भक्तों के लिए है। इस चप्पल की कीमत पचास रुपये है। दोस्तों, जो इसकी जो फैक्ट्री लगने वाली है, जिसका उद्घाटन होगा, तो वो आज यानी कि चौदह जनवरी को इसका उद्घाटन हो चुका है। किसका दोस्तों? जिसमें ये जो बेबी वियर है, यानी कि बेबी वियर प्रोडक्ट्स जो तैयार किए जाएंगे, उसकी फैक्ट्री का उद्घाटन होने जा रहा है, जहाँ पे काशी विश्वनाथ मंदिर जहाँ पे है दोस्तों, उसके पड़ोस में ही इसकी फैक्ट्री लगाई जाएगी। और जो बेबी चप्पल्स हैं उनकी कीमत पचास रुपये रखी गई है। ओरंग राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, नोट, नोटपैड और पेन अपने हाथ में रख लें, किसकी इस क्वेश्चन से कम से कम आपके चार पांच क्वेश्चन बनने वाले हैं, जो कि आपकी आने वाली परीक्षाओं में बहुत ही लाभदायक होंगे। तो क्वेश्चन नंबर नौ, ओरंग राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है असम। असम सरकार ने हाल ही में ओरंग नेशनल पार्क का आकार बढ़ाने का फैसला किया है। ओरंग गैंडों का प्रमुख आवास है। ओरंग जो नेशनल पार्क है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? ये गैंडों के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि दोस्तों इसमें भारी संख्या में गैंडे पाए जाते हैं। सॉरी दोस्तों, कुछ टेक्निकल फॉल्ट हो गया था, उस वजह से रुकना पड़ रहा है, सॉरी। जो दोस्तों ओरंग नेशनल पार्क है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? ये गैंडों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ पे प्रमुख आवास किसका है? गैंडों का ही है। यह 2016 में एक बाघ अभ्यारण्य बन गया था। असम में अन्य राष्ट्रीय उद्यान भी हैं, आइए उनके बारे में भी चर्चा कर लें और नोट डाउन भी साथ साथ में करते रहिएगा। अगर नोट डाउन भी नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं है। Avinash Exam Guru चैनल जो है आपके लिए हमेशा तत्पर है। आप यूट्यूब चैनल पे जाके वहाँ Avinash Exam Guru सर्च करिएगा और ये वीडियो जब चाहें, जितनी बार चाहें उतनी बार आप देखेंगे, आपको मिल जाएगा और आप याद कर सकते हैं। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, जब तक इच्छा हो जब तक इस वीडियो को देखते रहें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आइए जितने भी मतलब असम में राष्ट्रीय उद्यान है उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो देहिंग पटकाई यानी कि देहिंग पटकाई पटकाई ये कहाँ पे है? ये भी असम में है। डिब्रू सैखोवा कहाँ पे है? ये भी असम में है, मानस असम में है, काजीरंगा असम में है, नामेरी असम में है, रायमोना असम में है। कितने दोस्तों? अगर असम राज्य की बात करी जाए तो यहाँ पे जो राष्ट्रीय उद्यान है वो कितने हैं? देहिंग पटकाई एक, डिब्रू सैखोवा दो, मानस तीन, काजीरंगा चार, नामेरी पाँच, रायमोना छः, यानी कि छः राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे हैं? असम में है। इस पार्क का तीन बार विस्तार किया जाएगा। असम ओरंग राष्ट्रीय उद्यान में 200.32 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को जोड़ा जोड़ेगा। जोड़े जाने वाले क्षेत्र में ब्रह्मपुत्र नदी शामिल है। इसमें सैंडवोरो नदी के द्वीप भी शामिल हैं। भूमि के जुड़ने से गैंडों और गंगा की डॉल्फिनों को बहुत लाभ होगा। इससे कछुओं की 16 प्रजातियों को भी फायदा होगा। राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य और अन्य वन्य जीव संबंधित विषयों को समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया है। पहले यह राज्य सूची के अंतर्गत आता था। उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन ने इन विषय को समवर्ती सूची में डाल दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दस, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने किस मिसाइल का परीक्षण सफलतापूर्वक किया है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर वो है मेप्टाजियम। क्या दोस्तों ऐसे याद कर सकते हैं, मेप्टाजियम। क्या दोस्तों? मेप्टाजियम, यानी कि इसकी जो फुल फॉर्म है वो है man portable anti tank guided missile. क्या दोस्तों? Man portable anti tank guided missile. यह एक स्वदेश में विकसित टैंक रोधी मिसाइल है, कम वजन वाली और फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है। इसे एक लॉन्चर से लॉन्च किया गया था जो मैन पोर्टेबल था। एमपी मेप्टाजियम हेलीकॉप्टर द्वारा लॉन्च किए गए एटीजीएम नाग या हेलिना और एटीजीएम नाग का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank guided missile है। इसे डीआरडीओ ने भारतीय रक्षा को अन्य वीईएम टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड के सहयोग से विकसित किया है। यह एक कम वजन वाली मिसाइल है जिसमें इसके मध्य भाग में चार पंख होते हैं। यह missile high explosive anti tank warhead से लैस है। इसकी लंबाई 1300 मिमी है और व्यास 120 मिमी है। इसका वजन 14.5 किलोमीटर है। मिसाइल की कमांड लॉन्च यूनिट CLU यानी कि 14.25 किलोग्राम की है। यह मिसाइल कम से कम 200 से 300 मीटर और अधिकतम 4 किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। क्वेश्चन नंबर 11, अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली श्वेत महिला का क्या नाम है? अश्वेत महिला का क्या नाम है? तो इनका जो नाम है दोस्तों, इमेज आप देख पा रहे हैं, ये है माया एंग्लो। क्या है दोस्तों? माया एंजलो।
माया एंजेलो अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला बनी। अमेरिकी महिला क्वार्टर कार्यक्रम के एक भाग के रूप में अमेरिकी टकसाल द्वारा यह सिक्का जारी किया गया है। नकी महिला आत्मकथा I know the caged bird sings को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिली। उन्हें 30 से अधिक मानद उपाधियां मिली हैं। 2010 में राष्ट्रपति ओबामा ने प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम प्रदान किया। 2013 में इन्होंने साहित्यकार पुरस्कार जीता। दोस्तों प्लस पॉइंट और इसका फैक्ट बता देते हैं, जो सबसे पहले सिक्के जो तैयार हुए हैं वो लगभग 20 से 30 सिक्के पहले पहले बनाए गए, जिसपे इनकी यानी कि माया एंजेलो की उस पर फोटो दी गई है। इस प्रकार का जो सिक्का बनाया गया है लगभग 20 से 30। क्वेश्चन नंबर 12, किस राज्य सरकार ने 11 जनवरी 2022 को Jagananna smart township website launch की? तो इसका जो सही आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। क्या है दोस्तों? आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। कौन दोस्तों? वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने 11 जनवरी 2022 को Jagananna smart township website launch की है। इस वेबसाइट को तड़ेपल्ली कैंप कार्यालय से लॉन्च किया। आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा जगन्नाथ स्मार्ट सिटी की स्थापना की जा रही है ताकि शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में मध्यम वर्गीय परिवारों के घर बनाने का सपना पूरा किया जा सके। यह वेबसाइट पारदर्शी तरीके से भूमि को स्पष्ट और मुकदमे मुक्त स्वामित्व के साथ साथ गैर लाभकारी बाजार के नीचे उचित मूल्य प्रदान करेगी। दोस्तों onliner question answer IPC section कहने का मतलब दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे इंडियन पिनल कोड 141 से लेकर 150 तक, यानी कि 101 से लेकर 140 तक के जितनी भी धाराएं थी सबकी हमने चर्चा की, अच्छे से पढ़ भी लिया उनको। आज हम बात करेंगे 141 से लेकर 150 तक की। तो दोस्तों आइए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। धारा 141 क्या कहती है, ये किस पे लागू होती है? ये होती है विधि विरुद्ध जनसमूह, यानी कि भारतीय दंड संहिता की धारा 141 के अनुसार 5 या अधिक व्यक्तियों का जनसमूह विधि विरुद्ध जनसमूह कहा जाता है, यदि उन व्यक्तियों का जिनसे बाद जनसमूह संस्थापित हुआ है। समान उद्देश्य देख भी लेते हैं। नंबर 1, केंद्रीय सरकार को या किसी राज्य सरकार को या संसद को या किसी राज्य के विधानमंडल को या किसी लोक सेवक को, जबकि वह ऐसे लोक सेवक की विधि पूर्ण शक्ति का प्रयोग कर रहा हो, आपराधिक बल या आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा अंताकित करना हो अथवा किसी कानून के या किसी कानूनी प्रक्रिया के निष्पादन का प्रतिरोध करना अथवा किसी कुचेष्टा या आपराधिक व्यतिचार या अन्य अपराध का करना अथवा किसी व्यक्ति पर आपराधिक बल या आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा किसी संपत्ति का कब्जा लेना या प्राप्त करना या किसी व्यक्ति को किसी मार्ग या जल के अधिकार के उपयोग से या अन्य गिराकर सॉरी अन्य निराकार अधिकार जिसका उसे अधिकार हो या जिसका वह उपभोग करता हो उसे वंचित करना या किसी अधिकार या अनुमति लागू करना। नंबर पाँच, आपराधिक बल या आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा किसी व्यक्ति को बह कर वह करने के लिए जिसके लिए वह कानून रूप से अवैध ना हो या किसी कार्य का लोप करने के लिए जिसे करने का वह कानूनी रूप से हकदार हो, विवश करना। स्पष्टीकरण, कोई जन समूह जो इकट्ठा होते हुए समूह विधि विरुद्ध नहीं था, बाद को विधि विरुद्ध जन समूह हो सकेगा। क्वेश्चन नंबर दो, धारा 142 क्या कहती है दोस्तों? विधि विरुद्ध जन समूह का सदस्य होना, यानी कि 142 के अनुसार जो कोई उन तथ्यों से परिचित होते हुए जो किसी जनसमूह को विधि विरुद्ध जनसमूह बनाते हैं, उस समूह में साशय सम्मिलित होता है या उसमें बना रहता है, उसे विधि विरुद्ध समूह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, धारा 143, गैर कानूनी जनसमूह का सदस्य होने के नाते दंड। भारतीय दंड संहिता की धारा 143 के अनुसार जो भी कोई गैर कानूनी जनसमूह का सदस्य होगा तो उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा जिसे छह महीने तक बढ़ाया जा सकता है या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार, धारा 144, इसमें क्या कहा गया है कि घातक आयुध से सज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में सम्मिलित होना, जैसे जो भी कोई किसी घातक आयुध या किसी ऐसी चीज से जिसे आक्रामक आयुध के रूप में उपयोग किए जाने पर मृत्यु कारित होनी संभव है, सज्जित होकर किसी विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होगा तो उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा जिसे दो वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, धारा 145, किसी विधि विरुद्ध जनसमूह जिसे बिखर जाने का समादेश दिखा दिया गया है में जानबूझकर शामिल होना या बने रहना। भारतीय दंड संहिता की धारा 145 के अनुसार जो भी कोई किसी विधि विरुद्ध जनसमूह जिसे बिखर जाने का समादेश विधि द्वारा निर्धारित ढंग से दिया गया है जानबूझकर सम्मिलित हो या बना रहे तो उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा जिसे दो वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, धारा 146, इसमें उपद्रव करना क्या है दोस्तों? जो उपद्रवी नहीं होते, जैसे जो दंगा फसाद करते हैं या करवाते हैं, उन पर धारा 146 लागू होती है।
यानी कि भारतीय दंड संहिता की धारा धारा 146 के अनुसार जब कभी विधि विरुद्ध जनसमूह के सामान्य उद्देश्य को अभियोजित करने में उस विधि विरुद्ध जनसमूह या उसके किसी सदस्य द्वारा बल या हिंसा का प्रयोग किया जाता है, तब ऐसे जनसमूह का हर सदस्य उपद्रव करने के अपराध का दोषी होता है। क्वेश्चन नंबर सात, धारा एक सौ सैंतालीस, इसमें बताया गया है दोस्तों बलवा करने के लिए दंड, यानी कि बलवा करने के लिए, बलवा मतलब दोस्तों होता है मतलब दंगा करना, यानी कि दंगा, लड़ाई झगड़ा करवाना। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं कोई रैली हुई है और उसमें कुछ व्यक्ति जो होते हैं वो दंगा फसाद थोड़ी सी बात भड़का देते हैं और वहाँ पे दंगा होने लगता है, तो उसे बोलते हैं बलवा। क्या बोलते हैं दोस्तों? बलवा। जो बलवा करवाते हैं या करते हैं उन पे धारा एक सौ सैंतालीस लागू होती है। जैसे जो कोई भी उपद्रव करने का दोषी होगा तो उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास, जिसे दो वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर आठ, धारा 148, इसमें बताया गया है कि घातक आयुध से सज्जित होकर उपद्रव करना, यानी कि आयुध, आयुध का मतलब दोस्तों ये है कि उसके पास हथियार हो, हथियार से या ईंट पत्थर से उपद्रव करता है तो उस पर धारा 148 लागू होगी। जैसे जो भी कोई घातक आयुध या घातक मतलब जानलेवा हथियार या किसी ऐसी चीज़ जिससे संक्रामक आयुध के रूप में उपयोग किए जाने पर मृत्यु कारित होनी संभव हो, जैसे कि जहर देना या जहर मिलाना, पानी में जहर मिलाना या कोल्ड ड्रिंक में या किसी में भी, या साइनाइड, साइनाइड का आप लोगों ने नाम सुना होगा, उसको देना। तो अगर किसी के पास ये मिल जाती है बलवे के दौरान या उपद्रव के दौरान तो उस पर धारा 148 लागू होगी और उसे जेल भी होगी, प्लस आर्थिक दंड हो सकता है। आर्थिक दंड का मतलब दोस्तों ये है कि उस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, धारा एक सौ उनचास क्या कहती है दोस्तों? ये कहती है कि विधि विरुद्ध जनसमूह का हर सदस्य समान लक्ष्य का अभियोजन करने में किए गए अपराध का दोषी होगा। यानी कि भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के अनुसार यदि विधि विरुद्ध जनसमूह के किसी सदस्य द्वारा उस जनसमूह के समान लक्ष्य का अभियोजन करने में कोई अपराध किया जाता है या कोई ऐसा अपराध किया जाता है जिसका किया जाना उस जनसमूह के सदस्य संभव जानते थे, तो हर व्यक्ति जो उस अपराध के लिए जाने के समय उस जनसमूह का सदस्य उस अपराध का दोषी होगा। क्वेश्चन नंबर दस, धारा 150 विधि विरुद्ध जनसमूह में सम्मिलित करने के लिए व्यक्तियों का भाड़े पर लेना या भाड़े पर लेने के लिए बढ़ावा देना। जैसे आप लोगों ने दोस्तों सुना होगा, मूवियों में देखा है, सीरियल वगैरह में देखा होगा कि दंगे करने के लिए, दंगे भड़काने के लिए, लड़ाई दंगा करवाने के लिए, रैलियों को ठप करवाने के लिए किराए पे, यानी कि कुछ पैसे के लालच में कुछ लोग आ जाते हैं और वो पार्टियों में या बलवा या बम विस्फोट करवा देते हैं, तो उन लोगों पे धारा 150 लागू होगी। प्लस जो उससे करवाएगा, यानी कि कोई पार्टी का नेता हो या कोई भी व्यक्ति हो, आम आदमी क्यों ना हो, उस पे भी धारा 150 लागू होगी। यानी कि करने वाला और करवाने वाला दोनों पे धारा 144 लागू होगी। भारतीय दंड संहिता की धारा 150 के अनुसार जो कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को किसी विधि विरुद्ध जनसमूह में सम्मिलित होने या उसका सदस्य बनाने के लिए भाड़े पर लोग या वचनबद्ध या नियुक्त करेगा, भाड़े पर लिए जाने का वचनबद्ध या नियुक्त करने का संप्रवर्धन करेगा या उसके प्रति बढ़ावा देगा, वह ऐसे वचन विरुद्ध के जनसमूह के सदस्य के रूप में और किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा इसे जनसमूह के सदस्य के नाते ऐसे भाड़े पर लेने, वचनबद्ध नियुक्त करने के अनुसरण में किए गए किसी भी अपराध के लिए उसी प्रकार दंडनीय होगा, मानो या वह ऐसे विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य रहा था या ऐसा अपराध उसने स्वयं किया था। तो दोस्तों इसी के साथ आज का सेशन हमारा खत्म होता है, समाप्त होता है। मिलते हैं अगले लेक्चर में 16 जनवरी 2022 के नए वीडियो के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, क्योंकि दोस्तों जब पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे और अपने माँ बाप का सपना पूरा कर सकोगे। क्योंकि दोस्तों जब बेटा होता है ना तो माँ बाप को एक उम्मीद सी जगती है, जैसे एक अंधेरे में एक दीपक होता है, ठीक वैसे ही लड़के से एक माँ बाप को एक, एक मतलब क्या कहें, ऐसा कुछ होता है। तो दोस्तों Avinash Exam Guru channel को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने यार दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि दोस्तों एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे आपको डिटेल्स के मतलब क्वेश्चन आंसर तो बताए ही जाते हैं, प्लस आपको डिटेल भी बताई जाती है कि अगर आपसे कोई क्वेश्चन कर भी दे तो आप उसको सटीक से आंसर दे सकें। और ऐसा नहीं कि जैसे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत की राजधानी क्या है, कि दिल्ली है, बस चल दी, ऐसा कुछ नहीं है। बताया भी जाता है दोस्तों दिल्ली राजधानी क्यों है, कब बनी थी, कैसे बनी थी, किसने बनाई थी, यानी कि पूरी डिटेल के साथ यहाँ पे आंसर आपको पढ़ाए जाते हैं। दोस्तों आप एक बार आइए, विजिट करिए चैनल पे और देखिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कैसा लगा वीडियो। अगर कोई कमी रह जाती तो हम उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। अपनी पढ़ाई को और भी बेहतरीन बनाते रहिए, पढ़ते रहिए।